नमस्कार, प्रणाम, आदाब, जय हिंद दोस्तों। बातों का सिलसिला जारी है मेरे साथ, यानी कि jamie alter आपका सूत्रधार। बहुत बहुत सारे कमेंट्स आए हैं पिछले कुछ दिनों में कि भाई क्या स्टोरी टेलिंग करते हो और कैसे आप हमें कहानी में ले जाते हो, आपकी बातों में हम खो जाते हैं, आप ऐसे ही वीडियोस बनाते रहना। शुक्रिया दोस्तों, अच्छा लगा आपके मैसेजेस पढ़ के, और ऐसे इंकरेजिंग कमेंट्स और मैसेजेस से वैलिडेशन मिलता है मुझे कि मैं जो भी आपको सुनाता हूं इस चैनल पे, it is worth the effort. Thank you दोस्तों। तो जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूं, एक Indian passport के साथ जब मैं इंडिया के बाहर ट्रैवल करता हूं तो एयरपोर्ट और एयरलाइंस के स्टाफ मेरे पासपोर्ट को देख के चौंक जाते हैं। फॉर ऑब्वियस रीजंस, रंग गोरा, passport Indian, हमेशा कुछ ना कुछ किस्से बन ही जाते हैं। मुझे याद है एक बार मैं विदेश से लौटा, कुछ छह सात साल पहले की बात है। दिल्ली के टी थ्री एयरपोर्ट पे लैंड हुआ और फ्लाइट से उतरकर सभी पैसेंजर के साथ मैं इमिग्रेशन लाइन में लग गया, मतलब Indian passport होल्डर्स की लाइन। अब ये इतनी बार करके मैं यूज्ड टू हो गया कि मेरे आगे पीछे खड़े लोग मुझे इस लाइन में देखकर क्या खुसफुस कर रहे होंगे। इंडियन सिटीजन्स की लाइन हमेशा सबसे लंबी होती है हमारे airports पे, क्योंकि कम ही फॉरेनर्स आते हैं इन कंपैरिजन। तो जो फॉरेनर्स के वीजा और पासपोर्ट देखने की स्टाफ होती है वो कम होते हैं as compare to the staff checking Indian passport holders. तो दोस्तों मैं खड़ा था चुपचाप लाइन में और मुझे देखकर एक एयरपोर्ट स्टाफ मेंबर ने मेरे पास आके बोला कि सर आप गलत लाइन में खड़े हो, आप प्लीज फॉरेनर्स की लाइन में आइए, आपको जल्दी फ्री कर देंगे। अब दोस्तों एक पल के लिए मैंने सोचा कि उस ऑफिशियल को बता दूं कि नहीं सर, मैं बिल्कुल ठीक लाइन में खड़ा हूं, मगर फिर सोचा चलो आज देखते हैं क्या होगा। तो मैं उस लंबी लाइन से निकला और उस आदमी के साथ दूसरी लाइन में लग गया जिसमें सात आठ लोग ही थे। मेरा नंबर आया, मैं काउंटर पर गया और ऑफिशियल के सामने मैंने अपना पासपोर्ट रख दिया। Indian passport देख के उस ऑफिशियल ने मुझसे कहा कि सर आप गलत लाइन में आए हो, आपको वहां जाके खड़ा होना पड़ेगा बाकी इंडियंस के साथ। अब वो आदमी यही कहेगा, मुझे तो पहले से पता था ऑफ कोर्स, मगर बड़े काम होकर मैंने उनसे कहा कि सर मैं तो बिल्कुल उसी लाइन में खड़ा था जैसे हमेशा करता आया हूं, मगर आपके इस कॉलीग ने लाइन में घुसकर मुझसे कहा कि आप यहां नहीं इस लाइन में आइए, ये इंडियंस की लाइन है, और मैं चुपचाप आ गया। अब आप ही बताइए सर, उस लाइन से मेरी जगह तो गई, अब क्या मैं वापस उस लंबी लाइन के पीछे लगूं? मेरी तो कोई गलती नहीं है ना। उस स्टाफ ने मुझे उस लाइन से निकालकर यहां खड़े होने को कहा और मैंने किया। बताइए आप क्या करूं?
ये सुनकर डेस्क के पीछे बैठे उस ऑफिशियल ने अपने कॉलीग को पास बुलाकर पूछा कि क्यों भाई, उसने मुझे उस लाइन से हटाकर यहां खड़ा क्यों कर दिया? उस आदमी ने जवाब दिया कि यार मुझे लगा कि ये फॉरेनर हैं, मुझे क्या पता था कि वो Indian passport होल्डर हैं। ये सुनकर मैंने अपनी हंसी रोकी और दोनों से कहा कि देखो, अब मैं वापस उतनी लंबी लाइन के बिल्कुल पीछे क्यों जाऊं, मैं तो बीच में था, मेरा नंबर आ ही जाता, आपने ही मुझे यहां लाकर खड़ा कर दिया, अब आप प्लीज मुझे इस लाइन से फ्री कर दो ना सर। आपका क्या है, आपने तो बस पासपोर्ट पे एक स्टैंप लगाना है, कर दीजिए ना। ये सुनकर उस आदमी ने कहा चलो ठीक है, मगर अगली बार अगर कोई आपसे ऐसा कुछ करने को कहे तो आप वहीं Indian passport लाइन में ही रहना। मैंने कहा जी सर, डन, और पासपोर्ट लेके मैं इमिग्रेशन से फ्री हो गया। अब बताओ, उस आदमी की गलत फहमी से मुझे काफी डिले हो सकती थी, मगर अच्छा हुआ कि उस दूसरे ऑफिशियल ने मेरी बात की लॉजिक सुन ली और मुझे वहां से जाने दिया। और हाँ, ये दोबारा हुआ कुछ दो साल के बाद, मगर उस समय मैंने कहा स्टाफ से कि सर मेरा passport Indian ही है और मैं सही लाइन में खड़ा हूं, thank you. तो दोस्तों ये था एक और यादगार किस्सा मेरी लाइफ से ट्रैवल करते समय। बाकी आपको ऐसे और किस्से सुनने हो तो लिख दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो के साथ। और हाँ, जाने से पहले here's a big shout out to my channel's official and loyal members Shivank, Kinjal, Vijay, Vinay, Mr. Hamilton and Aditya. Goodbye for now friends. और हाँ, अगर आप अगर आपने अब तक subscribe नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए ना, बंदे को अच्छा लगेगा।